अमेरिकी शॉर्ट सेलिंग फर्म ने चौबीस जनवरी को दो हज़ार तेईस को रिपोर्ट जारी कर अडानी ग्रुप की कंपनियों को ओवरवैल्यूड बताया था और अकाउंट्स में हेरफेर का आरोप लगाया था। और अब देश में हो रहे जी बीस से पहले हिंडनबर्ग का दूसरा संस्करण इकतीस अगस्त दो हज़ार तेईस को organised crime and corruption reporting project O C C R P द्वारा लाया गया। इसके वर्तमान संपादक आनंद मंगनाले हैं, जो चीनी प्रचार आउटलेट न्यूज़ क्लिक से जुड़े रहे हैं। इससे इसकी साजिश को समझा जा सकता है। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट केवल मोदी सरकार की छवि खराब करने के लिए नहीं लाई गई थी, बल्कि भारत में विकास की रफ्तार को रोकने का एक षड्यंत्र था। ओ सी सी आर पी की रिपोर्ट भी उसी षड्यंत्र का एक हिस्सा है। वे भारत में उद्योगों को ध्वस्त करना चाहते हैं। वे देश के छोटे निवेशकों के विश्वास को तोड़ना चाहते हैं। वे विदेशी निवेशकों के भारत में विश्वास को डिगाना चाहते हैं। लेकिन वे अपने मकसद में पिछली बार की तरह ही नाकामयाब होंगे। चलिए इससे पहले हम आगे बढ़े, आपसे अनुरोध है इस वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर करें। हमें अपनी राय ज़रूर दें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आई तो हमें आप यू पी आई नंबर नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ पर सहायता राशि देकर हमें प्रोत्साहित करें। अब चलिए खबर को आगे बढ़ाते हैं। वे भूल गए ये नया भारत है। आज देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी है, जिन पर देश की जनता अटूट विश्वास करती है। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद शेयर बाजार में छोटे निवेशकों को कुछ नुकसान भी पहुंचा, लेकिन पीएम मोदी पर उनका भरोसा कायम रहा। अब इससे तिलमिलाए राहुल गांधी, लेफ्ट लिबरल गैंग अरबपति जॉर्ज सोरोस ने जी बीस की बैठक से पहले फिर से अडानी का जिन्न बोतल से निकाला है। पीएम मोदी के देश के समग्र विकास के संकल्प की वजह से विपक्षी पार्टियों को कोई मुद्दा नहीं मिल रहा है, इसीलिए वे ले देकर अडानी मामले पर आ जाते हैं। क्या वजह है कि देश में लेफ्ट लिबरल राहुल गांधी और विदेश में जॉर्ज सोरोस की फंडिंग से चलने वाली संस्थाएं लगातार अडानी मुद्दा उठाकर देश को विकास की पटरी से उतारना चाहती है? आखिर इनके बीच क्या संबंध है? अडानी के खिलाफ ओ सी सी आर पी की रिपोर्ट देश में जी बीस की बैठक से करीब एक हफ्ते पहले इकतीस अगस्त दो हज़ार तेईस को जारी की गई और मीडिया की सुर्खियां बनी। ओ सी सी आर पी की रिपोर्ट में दावा किया गया कि, कि गौतम अडानी ग्रुप द्वारा शेयरों के साथ गड़बड़ी का मामला हुआ है। ओ सी सी आर पी की रिपोर्ट के मुताबिक अडानी ग्रुप ने गुपचुप तरीकों से खुद अपने शेयर्स खरीद करके स्टॉक एक्सचेंज में लाखों डॉलर का निवेश कर रखा है।
ओ सी सी आर पी के वर्तमान संपादक आनंद मंगनाले हैं, जो चीनी प्रचार आउटलेट न्यूज़ क्लिक से जुड़े रहे हैं। ओ सी सी आर पी को जॉर्ज सोरोस के ओ एस एफ और फोर्ड फाउंडेशन द्वारा वित्त पोषित किया जाता है। ऐसे आरोपों का अडानी ग्रुप द्वारा अपने मीडिया स्टेटमेंट में खंडन किया गया है। ओ सी सी आर पी की रिपोर्ट के लेखक आनंद मंगनाले और रवि नायर हैं। आनंद मंगनाले चीनी प्रचार आउटलेट न्यूज़ क्लिक से जुड़े रहे हैं। रवि नायर ने राफेल पर प्रजन्य गुहा ठाकुरता के साथ मिलकर एक किताब लिखी है। इन्हीं लोगों का समूह हिंडनबर्ग रिपोर्ट और बी बी सी की डॉक्यूमेंट्री लेकर आया था। इन दोनों ही रिपोर्ट को सोशल मीडिया करने के लिए टी एम सी सांसद महुआ मोइत्रा काफी सक्रिय थी। वजह जानना चाहते हैं। हिंडनबर्ग रिसर्च के मालिक नाथन एंडरसन और एंसॉन ग्रुप के मालिक मोएज कसम के बीच क्या संबंध है, यह जानने के लिए इस रिपोर्ट को पढ़िए। क्या अडानी समूह पर हिंडनबर्ग रिपोर्ट में एंसन फंड शामिल थे? मोएज कसम एक एन जी ओ चलाते हैं जिसमें उनकी पत्नी एन जी ओ की सहसंस्थापक है। मोएज कसम की पत्नी मरिस कसम दो हज़ार तेरह से पहले जे पी मॉर्गन के साथ काम कर रही थी। मरिस कसम जे पी मॉर्गन चेस के साथ उसी अवधि में काम कर रही थी जब Mahua Moitra J P Morgan Chase की उपाध्यक्ष थी। इससे साफ होता है कि महुआ मोइत्रा हिंडनबर्ग रिपोर्ट को साझा करने के लिए इतनी लालायित क्यों थी। इसी बीच अडानी समूह ने organised crime and corruption reporting project O C C R P द्वारा लगाए गए छिपे विदेशी निवेशकों के दोबारा थोपे गए आरोपों को कड़ाई से अस्वीकार किया है। अडानी ग्रुप ने एक मीडिया स्टेटमेंट में कहा कि हम अडानी ग्रुप पर लगाए गए ऐसे आरोपों को अस्वीकार करते हैं। इस आशय की खबरें जो प्रकाशित हुई वो हिंडनबर्ग रिपोर्ट के लिए विदेशी मीडिया के एक वर्ग द्वारा समर्थित एक कोशिश है जो कि अप्रत्याशित है। अडानी समूह ने इससे पहले हिंडनबर्ग के दावों को खारिज करते हुए इसे भारत पर सुनियोजित हमला बताया था। इसने कहा कि फर्म की रिपोर्ट भारतीय संस्थानों की स्वतंत्रता, अखंडता और गुणवत्ता पर हमला थी। अडानी समूह ने कहा कि ऐसी खबरें हिंडनबर्ग की नाकारा रिपोर्ट को दोबारा हवा देने के लिए विदेशी मीडिया के एक वर्ग के समर्थन से जॉर्ज सोरोस फंडेड ओ सी सी आर पी की एक और कोशिश है। जॉर्ज सोरोस फंडेड ओ सी सी आर पी ने पी एम मोदी की छवि को बदनाम करने के लिए एक प्रोपेगेंडा फैलाया और जॉर्ज सोरोस फंडेड मीडिया को एक टूलकिट मिल गया। The guardian समझा जा सकता है कि वे किस तरह इस मुद्दे को पी एम मोदी से जोड़कर हवा देना चाहते हैं।
The guardian की खबर की शुरुआत देखिए। नए खुलासा किए गए दस्तावेजों से पता चलता है कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के करीबी संबंधों वाले एक अरबपति भारतीय परिवार ने गुप्त रूप से अपने स्वयं के शेयर खरीदकर भारतीय शेयर बाजार में सैकड़ों मिलियन डॉलर किया। इस तरह उनका एक ही मकसद है, मोदी और अडानी कनेक्शन का प्रोपेगेंडा फैलाना। लेकिन यह समझ से परे है कि अगर अडानी समूह पर रिपोर्ट है तो इसमें पीएम मोदी का नाम क्यों जोड़ा जा रहा। इससे साबित होता है उनकी मंशा कुछ और ही और यह सब एक षड्यंत्र के तहत किया जा रहा। अडानी पर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी, तब हिंडनबर्ग ने यह स्वीकार किया था कि वह शेयर बाजार में शॉर्ट सेलिंग करती है। यानी हिंडनबर्ग रिपोर्ट का दो मकसद था। पहला, भारत और पीएम मोदी की छवि खराब करना और दूसरा, शॉर्ट सेलिंग के जरिए अरबों रुपए कमाना और उन रुपयों को लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस से पहले पीएम मोदी के खिलाफ प्रोपेगेंडा फैलाने में इस्तेमाल करना। अब प्रवर्तन निदेशालय एड की रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि हिंडनबर्ग रिपोर्ट से पहले बारह कंपनियों ने अरबों रुपए कमा लिए। रिपोर्ट में कहा गया है कि हिंडनबर्ग रिसर्च की रिपोर्ट आने से दो तीन दिन पहले ही कुछ F P I foreign portfolio investment ने शॉर्ट पोजीशन ली थी। उनके बेनिफिशियल ऑनरशिप का पता लगाने के लिए उनकी जांच की जा रही है। इनमें से अधिकांश यूनिट्स ने कभी भी अडानी के शेयरों की डील नहीं की थी और कुछ पहली बार ट्रेड कर रहे थे। कंपनियों ने चंद महीनों में हजारों करोड़ कमाए। एड की रिपोर्ट के अनुसार एक कंपनी जुलाई दो हज़ार बीस में आधिकारिक रूप से शुरू हुई। सितंबर दो हज़ार इक्कीस तक कंपनी कोई बिजनेस नहीं कर रही थी और सितंबर दो हज़ार इक्कीस से मार्च दो हज़ार बाईस तक सिर्फ छह महीने में इस कंपनी का कारोबार इकतीस हज़ार करोड़ रुपए का हो गया, जिससे कंपनी ने एक हज़ार एक सौ करोड़ रुपए की कमाई की। इसी तरह एक और फाइनेंशियल सर्विसेज देने वाले ग्रुप ने एक सौ बाईस करोड़ रुपए कमाए। ये ग्रुप भारत में एक कंपनी की तरह काम करता है, जबकि एक और फॉरेन इन्वेस्टर कंपनी करोड़ रुपए कमाए। बारह कंपनियों ने शॉर्ट सेलिंग कमाए करोड़ों रुपए। केमैन आइलैंड्स वाली इन्वेस्टर कंपनी के शेयर्स की शॉर्ट सेलिंग शॉर्ट सेलिंग बारह कंपनियों में से एक है। इस कंपनी का मालिकाना हक रखने वाली कंपनी को अंदरूनी शेयर इनसाइडर इनसाइडर का दोषी पाया गया था। इसने अमेरिका में चौदह हज़ार आठ सौ अस्सी करोड़ रुपए से ज्यादा का जुर्माना भी दिया था।
केमैन आइलैंड्स वाली कंपनी ने बीस जनवरी को अडानी ग्रुप के शेयर्स में शॉर्ट पोजीशन और तेईस जनवरी को इसे और बढ़ा दिया। वहीं मॉरिशस वाली कंपनी ने पहली बार दस जनवरी को शॉर्ट पोजीशन थी। आपसे अनुरोध है हमें अपनी राय ज़रूर दे और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। यदि आपको हमारे वीडियो पसंद आई तो हमें आप यू पी आई नंबर नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ पर सहायता राशि देकर हमें प्रोत्साहित करें। वीडियो के साथ अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।